मोधी सरकार ने 2022 तक किसानों की आयद दोगुनी करने का वादा किया है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि क्या है एग्री स्टैक। और क्रशी शेत्र की एफिशेंसी बेहतर करने में मदद करेगा। इसका इस्तमाल किसानों को सेवाओं की एंटू एंड डिलिवरी के लिए किया जाएगा। एग्री स्टैक कैसे काम करेगा। डेटाबेस देश भर के किसानों की लैंड रिकॉर्ट्स को पीम किसान, सॉयल हेल्थ कार्ड और प्रधान मंतरी फसल वीमा योजना जैसे कारेक्रमों से संबंधित डेटा से जोडने का काम करेगा। डेटाबेस को तयार करने में आधार कार्ड आधारत किसान योजनाओ जैसे पीम किसान का इस्तिमाल किया जा रहा है। एग्री स्टैक के जरिये हर किसान को एक डिजिटल आईडी दी जाएगी जिसे उनके आधार नंबर से जोड़ा जाएगा। एग्री स्टैक के डेटा में पर्सनल डीटेल्स, लैंड प्रोफाइल, प्रोडक्शन डीटेल्स और फाइनेशिल डीटेल्स जैसी जानकारियां शामिल हो सकती है। मंत्राला ने बताया कि अब तक लगभग 5 करोड किसानों की डीटेल्स वाला एक डेटा बेस तैयार किया गया है और जल्द ही सभी किसानों की डीटेल्स के साथ इसे पूरा कर लिया जाएगा। आईए अब जानते हैं कि एग्री स्टैक से क्या फाइदा होगा। यह परियोजना किसानों की लागत को कम करेगी और खेपी को आसान बनाएगी। इंटरनेट फ्रीडम फाउंडेशन यानि आईएफफ का कहना है कि एग्री स्टैक किसानों से जुड़े कई मुद्दों को हल करेगा। यह पेस्ट इंफेस्टेशन, फसल की बरबादी, उपज के पूर्वा नुमान से जुड़ी जानकारी देगा। इंग्री स्टैक किसानों को यह पता लगाने में मदद करेगा कि अपनी उपज को बेचना है या स्टोर करना है, या कब, कहां और किस कीमत पर उसे बेचना है। किसानों को सबसीडी पहुँचाने में अभी भी कई जगाओं पर दिक्कत आती है। फिलाल हमारी इस वीडियो पर आपकी क्या राया है कॉमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। देश और दुनिया की तमाम मुश्कियों खब्रों को आसान भाशा में समझने के लिए। सब्सक्राइब करें हमारा डिजिटल चैनल लो देस। सब्सक्राइब करें हमारा डिजिटल चैनल लो दुनिया की तमाम मुश्कियों खब्रों करें।